मोदी जी गुंगे भेरे हैं कभी नहीं सुनते एक छुपा हुआ अजेंडा है मोदी के मन में भी वस्राज बॉमाई के मन में भी और आरेसिस के मन में भी हमारे किसान बरबाद होना पैसिस थे हिटलर जैसा है जाती के उपर जगडा करने के लिए पैसा है क्या आते है देश के कितान बरबाद हो जाओ और अम्बानी अदानी को पूरा हिंदुस्तान बेच आप तो बेच डाले हैं हम भाई आप एक ड्रेस पेंते 10-10 लाग के एक ड्रस सुबह में एक दुपर में एक शाम मेडिक नाककबाजी करते हैं अरे हम आपके एक ड्रस के दाम भी हमारे किशान को बच सकते हैं आपके पास है वो पैसे से आप मुआप जादे इस साल लोग बरबाद हो रहे हैं डबल एंजिन सरकार है ना स्टेट आउट सेंटर ये डबल धुका करने वाले डेंजर सरकार है क्योंकि ये आदानी अंबानी का इंकम एक साल में दो साल में कितना हुआ आपको मालूम है ये एक लाग पचासी करोड उनका करज माफ करते हैं मगर किसान बरबाद हो रही है उनका जो विमा है जो इंसुरेंस पैस है वो भी नहीं दे रहे हैं जो सच बोलते है उसको जेल में डार रहे हैं मोधी जी अरे हम भी देखेंगे हम भी देखेंगे जोर होए कितना ताकत है आपके कातिलों में कितना ताकत है हम भी देखने के लिए ठान रखे हैं आप तो सताने के लिए ठान रखे होंगे लेकिन हम तो इस देख के लिए मर मिटने के लिए भी ठान रखे हैं मोधी जी मोधी जी सुनो ममाई जी सुनो इस राइत कार्मिक आंदो लंजो है उसको छोटे मत समझो आप मोधी जी को हमने एक कहना चाहते है कि हाइदराबाद करनाटक मतलब थल्यान करनाटक तुवर उगाने वालों का बहुत बड़ा कनश कहते है कनण में इसका यहाँ का उगाएसो तुवर पूरा एशन कंट्रीज को हमने यहांसे बेश देते है इस समय बैसा तो तुवर उगाने वालों किसानों का हालात पहले से बहुत खराब है हम सीपियम पार्टी वाले किसान सभा वाले माईला संग वाले युवा संगटन वाले केस डाल लिया हमारे उपर केस हुआ लाटे चार्ज हुआ हम जेल भोगे जेल गए थे हम इसके बाद यहां एक बोर्ड हो गया मगर अब हालत ऐसा बिगड गया कि बोर्ड में पैसा नहीं है तुवर खरिदने का इस समय तो तुवर 80-85% पूरा बर्बाद हो गया जो कर्नर में कहते हैं नेटे डिसीज आ गया पूरा बर्बाद एक दाना तक नई बचा तो तुवर उगाने वाले हमारे किसान कहा जाना अभी प्रधान मंत्री जी हमारे धर्टी के उपर आ रही है हमारे प्रदेश को आ रही है थोड़ा देखो मोदी जी यहां तुवर उगाने वालों किसानों का हालत क्या हुआ है मोदी जी गुंगे बहरे है कभी नहीं सुनते किसके लिए वो किसका बात सुनते उनका मन की बात तो है है किसके लिए है मन की बात उनके लोगों के लिए और लोगों को जूट बोलने के लिए मन की बात है तो उन्हों घुंगे बहे रहे हैं खिसानों के लिए गरीब लोगों के लिए माइनोरिटी दलीतो और कामकाज लोगों के लिए उन्हों घुंगे बहे रहे हैं कभी नहीं सुनते क्यों नहीं सुनते उनका एक अजंडा है उनको कौन बोले है, RSS बोले है उनका बीजेपी तो एक पोलिटिकल पार्टी है यह नहीं है तो RSS क्या बोला है इस देश में जो काम करने वाले लोगों है वो मरना वो कभी अच्छा जिंदगी नहीं जीना जो किसान है जो उगाते हैं उनके हाथ से खेती लेना और कॉर्परेट लोगों को देना ऐसा नौबत लाके रखे हैं हमारे किसानों को जो उगाने के बाद और दुसरी माँ है पहला माह हमें जन्म दिया दुसरी माह किसान और कुषी कूली कार्मिक जो agriculture worker से वो हमें दान देकर हमें अन देकर हमें जिन्दा रखे हैं ये मोधी भी ये बसुराज बोमाई भी ये सब लोग भी किसानों का अन खाके जिन्दा है वो कुछ ऐसा हवा में जिन्दा नहीं है मगर अभी उन्होंने किसानों को धोका करने वाले है ये डबल एंजिन सरकार है ना स्टेट आउर सेंटर ये डबल धोका करने वाले डेंजर सरकार है क्योंकि ये आदानी अंबानी का इंकम एक साल में दो साल में कितना हुआ आपको मालूम है ये एक लाट पचासी करोड उनका करज माफ करते है मगर किसान बरबाद हो रही है उनका जो विमा है जो इंसुरेंस पैसा ये वो भी नहीं दे रहे है और उन पूछ रही है ये केकर को 25,000 दे दो जादा नहीं 25,000 दे दो अगर ये आदानी अंबानी का एक समय का करज इनों माफ करना छोड़ कर अगर किसानों का दिये तो पुरा करनाटक को किसान को दे सकते उतना पैसा है मगर नहीं देते वो पूछ रही है इतना अच्छा तुवर है हमारा आप इंपोर्ट मत ले लो बाहर का तुवर मत खरीदो कि अभी 10 लाग टन से जादा खरीद लिया उसका कोई टैक्स नहीं है इंपोर्ट का टैक्स नहीं डाले है इन्हों कहते हमारे तुवर बहुत अच्छा है हमको लक्षा दे दो हमारे तुवर को आप अच्छा मदद करो हम अच्छा उगा के देते आपको मगर ओ नहीं करते क्यों नहीं करते उनका मन में एक छुपा हुआ अजंडा है मोदी के मन में भी वसराज बॉमाई के मन में भी और आरेसेस के मन में भी हमारे किसान बरबाद होना और किसान के पूरा आगे पीछे जितने भी लोग है उन्हों अच्छा जिंदगी जी सकते थे किसानों के कारण वह भी बरबाद होना वो सब लोग बरबाद होने के बाद रहे हैं किसानों सो कर करें हैं गाम-पफित में एक्ही खरिदने का सेंटर खुला करो । यह सब पूछा हैं किसान और जो करड़ू करें हैं वह माफologि कुछा सरकार कीhã उलने क्यों अभानी बन करने वाले सर्कान और हैं कीसा मैं आपको बताती हूँ कि आधानी अंबानी का एजेंट सब हाइदराबाद से बंबाई से अलग-अलग मेट्रोपॉलिट सिटी से गाउं को आ रही है कैसा आ रही है हमारी किसान उगा-उगा के बरबाद होके करजा करके अब आत्मात्या कर ले रहे यह खेती हमें नहीं चाहिए हमें कितना होगा ने के बाद भी हमें कुछ नहीं मिल रहे बेचना बेचना इनके मन में आना वैसा करें बेचने बेचे मगर लेने वाले कोन है एक कॉर्परेट के एजेंट वाले ले रहे यह लेके हमारी किसाउनों के हाथ से खेती लेके उन्हों कम्पनी agriculture कर रहे है कम्पनी agriculture का बामनादब क्या है एक कम्पनी आए था हमारे डेश को बरबाद करनी में अभी हजारों कम्पनियां आरे से सहूर बीजे पी सरकार इधर ला रहे है यह के गाउ में 500-600 एकर खरीर कर रहे, फेंस डाल रहे और पूरा मशीन से बीज यह करते और बोचते और वुगाते मशीन से मशीन से ले जाके उनों गोदा में डालते वहां अग्रिकल्चर वर्कर्स को काम नहीं, किसान को काम नहीं, किस को नहीं, सब भी को बाहर हकलते पूरा हमारे अग्रिकल्चर उनका कंपनी अग्रिकल्चर बना लेते ये बहुत डेंजर की बात है इसलिए हम कहते तुवर का बात है एक कल्चर की बात है अग्रिकल्चर का एक कल्चर है हमारा कुशी कल्चर कहते हम तुवर की बात है जिंदगी की बात है तुवर हमारे भव वो कहते हैं, किसान खेत बेचना, बरबाद होना, खेत कॉर्पोरेट लेना और कमपनी कुशिव होना, यह उनका मन में है, और अब यह 18 सितारी को आने वाले हैं न मोदी जी, मोदी जी इस पूरा प्रदेश का, लोग किसानों का, अभी छपते न, पूरा पेपर में, मेडिया अगर उनण खाते तो इदर थोड़ा देखते हो अगर नहीं खाते तो एलेक्शन के लिए गुमनाम करके मन की बात जैसा जुटे-जुटे बात बोलकर चले जाते हैं इसलिए हम कहते हैं यह हमें परियार देने वाले नहीं है एक कॉर्पोरेट के पक्ष में है और एक फैसिस्ट है एक हिटलर जैसा है एक मुसलोनी जैसा है इस देश में एक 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 कु लाइन में लगा के उनको मारने वाले है हम लोगों को विनंति कर रही है इस बार उनको पर्शु स्टूडेंट से पर्शु पुरा देश है इसलिए आज हमने आगरा करते है किसानों को अगर रक्षा करेे तो देश पचे cape next狂 करते तोी देश नहीं पचे और साथी साथ राइट संगतनों से आप देख रहे हैं पूरे करना गुलबरगा में जो हालाद है हमारी गुलबरगा को नामी है कि तोगरिया नाडू बोलके तुवर दाल बहुत युगाते हैं यहां पर जो मेजर कमर्शियल हमारा क्रॉप है वो ही इस बार बहुत खराब किसी को कॉम्पन्सेशन देने के लिए गवर्मेंट ट्रेडी नहीं है इससे पहले भी बहुत सारे प्रोटेस्ट हो चुके है और बेलगाउं अधिवेशन जो हुआ वहां पर भी राइट संक्रटरम से कुछ रीप्रेसेंटेटेव्स बहुत बड़े तरीके से इसके लिए प्रोटेस्ट किये अवाज उठाये पर अभी तक आप लोग कुछ भी कंपोन्सेशन अनोंस करने के लिए तयार नहीं है हम यहां पर मांग कर रहे हैं यह सिर्फ यहां पर जो इखटा हुए है कुछ किसान कुछ या मजदूर सिर्फ इनी की डिमांड नहीं है हर एक की डिम कर रहे हैं यहां डिमांड रखा गया है जो विमा कंपनीज है किसानों को करजा देते हैं उसको माफ किया जाए और गौर्वेंट से उसको केस लगा दिया जाए क्योंकि वूच गलत है साती साथ एक एकर को जो खराब हुए है क्रॉप तुवर्दाल खराब हुए है उसके यह 25,000 दिया जाए साथ एक क्विंटाल तुवरदाल को 12,000 रुपाई दिया जाए बोलके बहुत बड़े प्रोटेस्ट चल रहा है और जो आप जानते हैं हाली में हमारे प्राइम मिनिस्टर आने वाले है गुलबरगा को यहां पे पीडियों की काम है पीडियों की काम है कि यहां की प्रॉब्लम के बारे में कोई भी बात नहीं चल रही है तो गुलबरगा के रिखान अगर यह लोग आप डिमांड पूरी नहीं करेंगे तो नहीं छोड़ने वाले है यहां पर कुछ चंद लोगाये होंगे आज अगर ऐसा ही चलता रहा क्यूंकि की मेजर क्रॉप कमर्शियल मेजर क्राप है हमारा तो एसा ही चलता रहेगा बोलके अगर यह हुआ तो सारे किसान मज़ूर स्टूडेंस हर यह की तपके की लोग मिलके प्रोडस्ट करेंगे बोलके बोलना चाहेंगे फाम याइडिया सो स्टूरेंट्स ओर्गनाइजेशन शिल्पा भी तंग